HDFC बैंक ने ग्राहकों को दिया झटका, बढ़ गई होम लोन की ब्याज दर, ये है डिटेल। केंद्रीय रिजर्व बैंक के मौद्रिक नीति समिति एमपीसी की बैठक से ठीक पहले HDFC बैंक ने ग्राहकों को बड़ा झटका दिया है। प्राइवेट सेक्टर के दिग्गज HDFC बैंक ने अपने रेपोलिंक्ड होम लोन की ब्याज दरों में 10 से 15 आधार अंकों की बढ़ोतरी की है। इस बढ़ोतरी के साथ ब्याज दर आठ दशमलव सात शून्य प्रतिशत से नौ दशमलव आठ प्रतिशत के दायरे में आ गया है। विलय पर बैंक ने क्या कहा? बैंक ने अपनी वेबसाइट पर स्पष्ट किया कि होम लोन दर में बदलाव 1 जुलाई 2023 को HDFC बैंक और HDFC के विलय के कारण है और यह अब retail prime lending rate RPLR से जुड़ा नहीं होगा। बैंक ने स्पष्ट किया है कि नई रेपो लिंक्ड ब्याज दर नए ग्राहकों पर लागू है। पुराने ग्राहक आरपीएलआर को जारी रख सकते हैं। बता दें कि आरबीआई की छह सदस्यीय मौद्रिक नीति समिति एमपीसी की बैठक 3 अप्रैल से 5 अप्रैल तक होगी, जो नए वित्त वर्ष 2024 से 25 की पहली बैठक होगी। किस बैंक की कितनी ब्याज दर? आईसीआईसीआई बैंक की वर्तमान होम लोन ब्याज दरें 9 प्रतिशत से दस दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत के बीच हैं। भारतीय स्टेट बैंक की होम लोन दरें नौ दशमलव एक पाँच प्रतिशत से लेकर अधिकतम दस दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत तक हैं। वहीं एक्सिस बैंक अपने ग्राहकों को होम लोन पर तुलनात्मक रूप से कम ब्याज दर आठ दशमलव सात पाँच से नौ दशमलव छह पाँच प्रतिशत तक दे रहा है। कोटक महिंद्रा बैंक के होम लोन की शुरुआती ब्याज दर आठ दशमलव सात शून्य प्रतिशत है। मौद्रिक नीति समिति की कब कितनी बैठक? आरबीआई ने नए वित्त वर्ष 2024 से 25 के लिए मौद्रिक नीति समिति एमपीसी की दो महीने पर होने वाली बैठकों के कार्यक्रम की घोषणा की। पहली बैठक तीन से पाँच अप्रैल को होगी। अगली बैठक पाँच जून को शुरू होगी, जबकि मौद्रिक समीक्षा की घोषणा सात जून को होगी। इसके बाद अगली बैठक छह से आठ अगस्त, फिर सात से नौ अक्टूबर, उसके बाद चार से छह दिसंबर और अंतिम बैठक फरवरी में होगी। यह पाँच से सात फरवरी को होगी।